तो चलिए आज हम बनाने वाले हैं यहाँ पर voltage regulator, जो कि यहाँ पर क्या है कि इससे मैं पहले भी हमने इसको बनाया था voltage regulator, लेकिन वो मॉसफेट से दूसरा हमने लिया था, लेकिन ये इसको हमने दूसरा लिया है। इसका नंबर आपको डिस्प्ले पे दिखता होगा। तो इसमें हमको देखना ये है कि आउटपुट में कितना एम्पियर तक इसमें हम लोड दे सकते हैं। तो यहाँ पर देखेंगे, ठीक है, वोल्टेज के हिसाब से आप लोग सभी लोग यहाँ पर जानते हैं, वोल्टेज के हिसाब से जो है कि यहाँ पर आउटपुट में इसका एम्पियर निकलता है। तो चलिए यहाँ पर देखते हैं कितना क्या यहाँ पर लोड ले सकता है कितना तक, ठीक है। तो एम्पियर के लिए हम दोस्तों यहाँ पर जो है कि मल्टीमीटर का यूज करेंगे, इससे जो है कि इसका आउटपुट में एम्पियर को इसको चेक करेंगे और इस पर आज लोड दे के देखेंगे कि क्या होता है, कितना तक हीटिंग होता है, क्या होता है। तो सारा कुछ यहाँ पर वीडियो में आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर इसको सबसे पहले हमको करना क्या पड़ेगा, तो एक आपको अच्छा खासा यहाँ पर हीटसिंक लेना पड़ेगा। तो हम क्या करते हैं कि इसमें इसको हम टाइट कर लेते हैं, ठीक है। जो अभी मेरे पास है इसी में हम इसको टाइट कर लेते हैं, क्योंकि हमको यहाँ पर रेगुलर के लिए नहीं बनाना है। आपको अगर यहाँ पर रेगुलर के लिए बनाना होगा हमेशा, जिस अगर आप इसको यूज करेंगे तो आपको यहाँ पर क्या है कि अच्छा खासा एक ले लेना होगा आपको हीटसिंक। तो चलिए इसमें हम इसको टाइट कर लेते हैं। और अभी तक अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया दोस्तों तो वीडियो को लाइक ज़रूर से कर दीजिएगा, और जो नए भाई लोग हैं तो चैनल को यहाँ पर सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि यहाँ पर हम कोशिश करते हैं हर तरीका का आपके पसंद का यहाँ पर वीडियो देने के लिए। तो चलिए इसको हमने यहाँ पर टाइट कर लिया है, ठीक है। और एक चीज़ आपको ध्यान में रखना है दोस्तों, अगर आप यहाँ पर परमानेंट के लिए इसको बनाते हैं तो आपको हीटसिंक कंपाउंड यहाँ पर देके इसको टाइट करना है, ठीक है, ताकि इसका लाइफ जो है कि ज़्यादा देर बना हुआ रहेगा। हीट हीटसिंक कंपाउंड यहाँ पर देने से ये होता है कि यहाँ पर जो है कि हीट, ये जो हीटिंग जो होता है ये आईसी, ठीक है, ये मॉसफेट, तो हीटिंग जो है कि ज़्यादातर ये पीछे का तरफ फेंकेगा, ये ऊपर का तरफ नहीं आता है, ठीक है। हीटसिंक कंपाउंड देने से इसका ये फ़ायदा होता है। तो चलिए यहाँ पर इसको कनेक्शन करते हैं, ठीक है। तो इसके लिए हम ये देखिए एक यहाँ पर पोटेंशियोमीटर यूज कर रहे हैं दोस्तों, बस, और कुछ भी यहाँ पर नहीं है, आपको यहाँ पर दिखता होगा, ठीक है। सैंतालीस के का है, आप टेन के तक के तक यहाँ पर यूज कर सकते हैं। तो इसका जो कनेक्शन है वो बिल्कुल भी सिंपल है, बिल्कुल भी आसान भाषा है दोस्तों यहाँ पर। और इसमें क्या है दोस्तों कि आपको ये वोल्टेज और एम्पियर दोनों आपको यहाँ पर जो है कि आपको साथ साथ आपको देखने के लिए मिलेगा, क्योंकि यहाँ पर अलग से हम नहीं यूज कर रहे हैं। अगर आप लोग का अगर कमेंट रहेगा, अगर आप लोग चाहिए कि यहाँ पर वोल्टेज और एम्पियर अलग से एडजस्ट करें तो उस पर भी कंप्लीट वीडियो हम जो है कि बना देंगे। तो इसको हमने यहाँ पर सोल्ड कर दिया है। <clears throat> और छोटा सा यहाँ पर एक देखिए जंपर के लिए हमने इसको ले लिया है दोस्तों, तो छोटा सा एक जंपर यहाँ पर मार लेते हैं। आप लोग यहाँ पर दिखा देंगे दोस्तों किस तरीक़ा से यहाँ पर कनेक्शन कर रहे हैं। बिल्कुल भी यहाँ पर सिंपल तरीका है, ज़्यादा यहाँ पर कुछ भी झमेला है नहीं, ठीक है। एक जंपर हमने यहाँ पर मारा है। अब इसका आउटपुट, तो आउटपुट में दोस्तों एक हम यहाँ पर वायर ले लेते हैं।
आउटपुट के लिए हम दोस्तों यहाँ पर थोड़ा सा एक वायर ले लेते हैं ताकि यहाँ पर आपको हम लोड इस पर दे करके दिखा सकें। ठीक है, अब चलिए एक कनेक्शन यहाँ पर हमको और करना है, ज़्यादा नहीं है दोस्तों, यहाँ पर आप देख लीजिएगा। कोशिश करते हैं कि जहाँ तक यहाँ पर शॉर्ट में ही यहाँ पर दिखा सके आपको। तो आप इसको कहीं पे भी अटैच कर सकते हैं, ठीक है, यहाँ पे ही कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि ये बीच में यहाँ पर अटैच है, ठीक है, आपको यहाँ पर दिख रहा होगा ये अटैच है इससे। और एक जो हम लेते हैं यहाँ पर, इसको हम यहाँ ले लेते हैं, ठीक है। तो अभी आप यहाँ पर देखिएगा दोस्तों, यहाँ पर इसका जो कनेक्शन है ये बिल्कुल क्लियर है। ये इसका आउटपुट हो गया दोस्तों, ठीक है, ये इसका प्लस इनपुट हो गया और ये माइनस और प्लस दोनों में ये जाएगा, ठीक है, इनपुट और आउटपुट दोनों के लिए है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको समझ में आ चुका होगा। तो चलिए यहाँ पर सबसे पहले हम क्या आपको दिखाएंगे, एक यहाँ पर ये जो बॉल है इसको हम जला के आपको दिखाएंगे और इसमें देखेंगे कि ये कितना एम्पियर तक ले रहा है, ठीक है। तो इसको हम यहाँ आउटपुट में यहाँ पर इसको कनेक्ट कर देते हैं। एक काम करते हैं, इसको हम हटा देते हैं ताकि यहाँ पर जगह छोटा हो दोस्तों और आपको यहाँ पर अच्छे तरीक़ा से यहाँ पर दिखे। चलिए इसको हमने कनेक्ट कर दिया है। अब सबसे पहले यहाँ पर हम जो कि पावर सप्लाई देंगे दोस्तों। तो यहाँ पर अब सबसे पहले आपको हम वोल्टेज आपको चेक करके दिखाएंगे कि यहाँ पर कितना मेरा वोल्टेज अभी आ रहा है, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर डीसी बीस वोल्ट में हमने सेट कर लिया है और अभी यहाँ पर देखिएगा वोल्टेज आप, सॉरी ये बंद था, देखिए 18 वोल्ट के करीब यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल रहा है। तो आप यहाँ पर 30 वोल्ट ऊपर से ऊपर भी करा सकते हैं, ठीक है, क्योंकि ये आईसी इतना तक यहाँ पर अच्छा खासा यहाँ पर ये जो है लोड लेता है। तो चलिए इसको हम यहाँ पर इनपुट कराते हैं। तो ये इसका प्लस है, ठीक है, और ये रहा इसका माइनस, जैसा कि हमने आपको बताया ये इसका माइनस हो गया। तो अभी क्या है दोस्तों कि इसको जैसा कि हमने आपको बताया यहाँ पर जो है कि आपको एम्पियर चेक कराएंगे, तो उससे पहले हम आपको इस यहाँ पर वोल्ट इसको जला करके दिखाते हैं कि ये किस तरीक़ा से यहाँ पर जल रहा है। तो इन दोनों को एक साथ में हम यहाँ पर कर लेते हैं, ठीक है। तो अभी जो है कि ये हल्का सा आपको ग्लो दिखता होगा। चलिए हम यहाँ पर हाथ में ले लेते हैं, आपको सर्किट भी दिखे और ये बॉल भी दिखे, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर बढ़ा के देखते हैं, देखिए, ठीक है। तो ये अच्छा खासा यहाँ पर जल रहा है।
चलिए अब यहाँ पर जो है कि लोड दे करके देखते हैं, ठीक है, क्योंकि लोड देने से यहाँ पर जो है समझ में आएगा। और ये कितना एम्पियर ले रहा है वो आप चीज़ आपको पहले हम दिखा दें, ठीक है, कि ये एम्पियर कितना ले रहा है। तो एम्पियर लेने के लिए आपको हम यहाँ पर सेट कर लेते हैं एम्पियर पे। अभी आप यहाँ मीटर पे देखिएगा दोस्तों कि यहाँ पर कितना एम्पियर ये ले रहा है। तो हम क्या करते हैं, मीटर का जो मेरा एक प्रोप है यहाँ से हम डाल लेते हैं इसमें। एक प्रोप को हमने यहाँ डाल लिया दोस्तों, और ये जो दूसरा प्रोप है इसको हम इससे पकड़ लेते हैं, ठीक है। तो अभी देखिएगा वहाँ पर कितना एम्पियर लेगा। ये यहाँ से जो कि हिल रहा है, इसके कारण ऐसे हो रहा है। देखिए जीरो पॉइंट थर्टी नाइन यहाँ पर जो है कि एम्पियर ये ले रहा है, ठीक है। तो अभी क्या करते हैं, यहाँ पर कुछ इससे भी हैवी चीज़ यहाँ पर हम कनेक्ट करते हैं। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं कि ये जो मोटर है दोस्तों इसको हम यहाँ पे कनेक्ट करते हैं और देखते हैं कि ये कितना एम्पियर तक ले रहा है। तो इसको कनेक्ट करने के लिए हम इसको यहाँ से हटा लेते हैं। चलिए हमने इसको यहाँ पर हटा लिया है, क्योंकि यहाँ पर अगर आप कोई भी चीज़ यहाँ पर यूज कीजिएगा तो हम यहाँ पर सोच रहे हैं कि आपको बिल्कुल भी यहाँ पर क्लियर कर दें, ताकि आप इतना लोड तक यहाँ पर दे सके इसमें और यहाँ पर कोई भी दिक्कत आपको नहीं होगा, ठीक है। चलिए हमने इसको पकड़ लिया है अभी एम्पियर का रेंज में, इसको बढ़ा के देखते हैं। आप मीटर पे यहाँ देखिएगा दोस्तों, ठीक है, मीटर पे भी आपका ध्यान होना चाहिए। ये थोड़ा सा मोटर टाइट है, नहीं, ठीक है। अभी एम्पियर देखिए दोस्तों, जैसे ही बढ़ाएंगे वहाँ जो है कि तीन एम्पियर तक ये मोटर ले ले रहा है, देखिए। तो अभी आप देख रहे हैं क्योंकि ये मोटर का जो वार्निंग है दोस्तों इसको हमने खुद से किया है, और प्लस क्या है कि जो इसका पहले का जो इसमें वायरिंग वार्निंग किया हुआ रहता है वो हमने हटा दिया है, इसमें थोड़ा हैवी इसमें वार्निंग किया है, इसके कारण से जो है कि ये एम्पियर ज़्यादा ले रहा है। आप देखेंगे समझ सकते हैं क्योंकि इतना एम्पियर ये नहीं लेता है, इसका जो वार्निंग है हमने इसको बढ़ा करके रखा है, ठीक है। तो अभी जैसा कि आपने देखा इतना एम्पियर यहाँ पर ये ले रहा है, ठीक है, ठीक है। तो ये बिल्कुल भी यहाँ पर अच्छे तरीके से काम कर रहा है। और यहाँ पर हीटिंग का बात करें दोस्तों तो यहाँ पर नॉर्मली हीटिंग हुआ है, ठीक है।
यहाँ पर ज़्यादा हीटिंग नहीं आ रहा है, लेकिन आपको क्या है कि यहाँ पर अच्छा खासा यहाँ पर आपको हीट सिंक यहाँ पर यूज करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये चीज़ हमने आपको दिखा दिया और लाइट में भी हमने आपको दिखाया। तो यहाँ पर जो है कि आपको क्या हीटिंग सीरीज, ये जो हीटिंग हीट सिंक है इसको आपको यहाँ पर अच्छा खासा लेना पड़ेगा, ठीक है। तो आप यहाँ पर अच्छे तरीके से यहाँ पर यूज कर पाएंगे। चलिए अगर वीडियो में ज़रा से भी अच्छा लगे तो यहाँ पर लाइक जरूर से कीजिएगा और चैनल पर ना तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इसका दूसरा वीडियो भी लेकर के आए हैं दोस्तों, जो क्योंकि उसमें हम आपको बताएंगे कि आप करंट और इसका वोल्टेज यानी कि एम्पियर और वोल्टेज दोनों अलग से आप किस तरीक़ा से एडजस्ट कर सकते हैं। क्योंकि कभी-कभी होता क्या है कि इतना जितना कि ये एम्पियर दे रहा है, ठीक है, आउटपुट में, अगर हम इसको जलाएंगे, ठीक है, तो हो सकता है कि ये इसको जला दे, जला दे क्या ये जला देगा, ठीक है, इस मोटर को। तो इसमें क्या करेंगे कि अलग से जो है कि यहाँ पर हम आपको एम्पियर और वोल्टेज दोनों यहाँ पर सेट करने के लिए बताएंगे। चलिए मिलते हैं फिर अगले वीडियो में।